चाहूंगा कि देश ने बार बार चुनाव इस देश की प्रगेती में रुकावण बन रहे हैं गतिरोध पदा कर रहे हैं आज कोई भी योजना को चुनाव के साथ जोर देना आसान हो गया है क्योंकि हर तिन मेने छे मेने कहीं कहीं चुनाव चल रहा है कोई भी योजना जाहिर करोगा अब तो मिडिया में जगेंगे चुनाव आया तो फलाना हो गया हर काम को चुनाव के रंग से रंग दिया गया है और इतलिए देश में व्यापक चर्चा हुई है सभी राजनीजिक दलों ने अपने विचार रखे हैं एक कमिटी ने बहुत बढ़िया अपना रिपोर्ट त्यार किया है वन नेशन वन इलेक्षन के लिए देश को आगया आना होगा मेलान किले से तिरेंगे की साक्षि में देश के राजनीजिक दलों से आगरे करता हूँ कि भारत की प्रगती के लिए भारत के संजाधनों का सरबातिक उप्योग जन सामाने के लिए हुश के लिए वन नेशन वन इलेक्षन के सपने को साकार करने के लिए हमें आगे आना चाहिए मेरे प्यारे देश वास्यों बारत का स्वार्णिम कारखन है 2047 विख्षित भारत यह हमारी प्रतिक्षा कर रहा है बांधाय रुकावटे चलोतियां उसका प्राश्ट करके एक दर संकल्प के साथ यह देश चलने के लिए प्रतिवद्ध है और साथ जो मैं साथ देख रहा हूँ मेरे विशारों में कोई जीज़क नहीं है मेरे सपनों के सामने कोई पर्दा नहीं है मैं साथ साथ देख सकता हूँ कि यह देश एक सो चालीस करोर देशवाचियों के परिश्रम से हमारे पुर्वजों का खुन हमारी रगों में है अगर वो चालीस करोर लोग आजादी के सपनों को पूर्ण कर सकते हैं तो एक सो चालीस करोर देशवाचियों संबुरुद्ध भारत के सपने को साकार कर सकते हैं एक सो चालीस करोर देशवाचियों दिशित भारत के सपने को साकार कर सकते हैं मैंने पहले भी कहाता कि मैंने तीसरे टम में देश तीसरी एकॉनमी तो बनेगा ही लेकिन मैं तीन गुना काम करूँगा तीन गुना तेजगती से काम करूँगा तीन गुना व्यापकता से काम करूँगा ताकि देश के लिए जो सपने है वो बहुत निकट में पुरे हो मेरा हर पल देश के लिए है मेरा हर शान देश के लिए है मेरा कान कान सिर्फर सप माँ भारती के लिए है और इसलिए 24 by 7 for 2047 इस प्रतिमत्यता के साथ आएए मैं देश वाच्यों का हमान करता हूँ हमारे पुर्वजोनों जो सप्णों देखे थे उन सप्णों को हम संकल पबाए अपने सप्णों को जोड़े अपने पुर्शार्त को जोड़े और 21 सदी जो भारत की सदी है उस सदी में स्वर्णिम भारत बना के रहे उसी सदी में हम दिक्सित भारत बना के रहे और उन सप्णों को पूरा करते हुए आगे बढ़े और स्वर्णिम भारत में 45 साल की यात्रा के बाद एक नए मुकाम पर बढ़ रहा है तब हम कोई कोर कसर न छोड़े और मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूँ आपने मुझे जो दाइत्व दिया है मैं कोई कोर कसर नहीं छोड़ूँगा मैं महनत में कभी पीशे नहीं रहूँगा मैं साहस में कभी कतराता नहीं हूँ मैं चनोतों से कभी टकराते से डरता नहीं हूँ क्यों? क्योंकि मैं आप के लिए जीता हूँ मैं आप के भविश्य के लिए जीता हूँ मैं आप भारत माता के उजवल भविश्य के लिए जी रहा हूँ और उस सपनों को पूरा करने के लिए आज राश्ट द्वच के शाय में तिरंगे की शाय में धर्शंकरप के साथ हम आगे बढ़ें इसी के साथ मेरे साथ बोलेए बारत माता की बारत माता की बंदे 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 बंदे